खाघ के टो अब न ममस्कावर दोस्तों सबस्तों हो शमूष्ब भाली चीजिका और एक health concerned वीडियो में आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं और अगर मूपीरोसिन क्रीम अवेलेबल नहीं है तो उसके बदले में कौन से क्रीम आप इस्तमाल कर सकते हो, सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलेगा तो वीडियो कौन तक ज़रूर देगा। मूपीरोसिन क्रीम के तो पर आता है और इसका काम क्या है यह एक ऐंटी बैक्टीरियल क्रीम है, लिडियो मतलब के उपरна हो, इंटर्नल कोई इसका इंजेशन नहीं होना चाहिए सिर्फ स्कीन के उपर एपले करने वाला चीज़ है और यह एंटी बैक्टीरियल दवा है ताकि यह बैक्टीरिया के खिलाफ फाइट करेगा बैक्टीरिया को मारता है तो कोई भी सिचुएशन जहां पे स्कीन कॉंप्रोम और मिट्टी पे चाड़ों और बहुत सारे बैक्टीरिया है और यह बैक्टीरिया अगर किसी प्रकार से स्कीन को स्कीन अगर कहीं पे भी आपको चोट आए और वहां से अंदर पहुच सकता है तो इंफेक्शन होता है उस जगह पे तो उसको रोकने के लिए यह दवा दिय किया जाता है यह एक क्रीम है जहां पर आपको कोई मानों के कोई घाव अगरा कुछ हो चुका है उन लगाए कट हो गया वहां से ब्लीडिंग खुन निकल आ तो उसके बाद वहां पे अपलाई करना पड़ता है उस हिसाब से उस जगह पे इंफेक्शन ना हो उसको रोकने क एले इस्तमाल किया जाता है है अब बात करते हैं कि ये मुपीरोसिन जो ऑइन्ट मेंट है ये क्यूं दिया जाता है कौन-कौन से बीमारी में देखो बीमारी तो नहीं मगर यहां पे कहीं पे भी अगर स्कीन पे कोई भी काट होता है जहां पे उन्ड हो गाओ हो और वो गाओ अगर कहीं पे भी बनता है छोटा से छोटे सी घाओ हो सकता है या फिर बड़ा वहां पे धिरे धिर इंफेक्शन हो सकता है इंफ उसे तरीके से काम करता है तो मूपी रोसीं का इस्तामाल टॉप कल ह法 अक्ट रालक है तो बहुत शेफ अंटिबायोटिक प्रापर्टी है इसमें मगर प्रॉब्लम यह होता है कि कहीं पर भी अगर घाओ हो वहाँ पर जब अप्लाई करोगे तो हो सकता है वहाँ पर थोड़ा जलन हो तो जुवन जलन जाएसा कुछ feeling आपको हो सकता है या फिर लाल हो सकता है उस जगा बस उससे ज्यादा कुछ और problem यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है और कुछ चीज कुछ cases में अगर हो सकते कि आप की शरीर जो है मुपी रोसीन जो component है salt composition पे मुपी रोसीन उसके खिलाफ कोई भी तरीके का allergy reaction दिखाए तो वहाँ पे rash होना और allergy जैसे खुजली जैसा feeling होना यह भी हो सकता है यह एक separate case है यहाँ पे यह हो सकता है अब बात करते हैं कि मुपी रोसीन क्रीम को कैसे इस्तमाल करना होता है देखो यह topical cream है topical antibody cream आपको without prescription भी मिल जाएगा medicine shop से मिल जाते है क्यों skin के apply करना होता है यहाँ पे आपका घाव है वहाँ पे इसको apply करना है पहले तो जगा को clean करे ठीक से गरम पानी में betadine lotion डाल के उसको clean करे उस जगा को साफ करे ठीक से अगर नहीं होता है तो साबुन नहीं करना है नौर्मली वैसे रखना है बहुत केसे में लोगों में जहां पे pimples वगेरा होते हैं और skin की folliculitis में जब problem होता है follicles होते हैं अमारे skin के उपर follicles में जो infection folliculitis उसका कारण भी problems आते हैं वहाँ भी मुपिरोसिन क्रीम बहुत हद तक काम करता है मुपिरोसिन क्रीम ठीक तक काम करता है तो बहुत अज़ादा cases में मुपिरोसिन यूज़ क्या जाता है इसी हिसाप से अब बात करते हैं कि मुपिरोसिन क्रीम की Indian brand name भारतीय brand name क्या-क्या है मुपिरोसिन ओड्मेंट की और यहाँ पे बात करेंगे एक example और कुछ और examplesah भी आपको बताएंगी कि आपके पास मुपिरोसिं dream नहीं है तब कौन सी between use कर सकते हो यह list आपके अप te contributes cream ही मुपिरोसिन के नाम से सबसे ज्यादा भिखने बाला cream है टीट फिर आता है बैक्ट्रोबन बैक्ट्रोबन क्रीम stop के अंप्रल सारी ये दो टीबैट हो गया बैक्टरबैन हो गया यह सेम कॉंपधिशन का यह और कुछ और क्रीम से जो अलग कॉंपधिशन का मगर अंटी बायो解तिक करीम ही जैसे के नियोस्पोर्रिन यह आंनिमेंट टरह भी आता है और है Fucidic Acid जिसका क्रीम का नाम है Fucidin Fucidin क्रीम भी आता है अगर आपके पास T-back available नहीं है जो कि मुपिरोसिन क्रीम है वो available नहीं है तो आप Fucidin भी उज़ करके देख सकते है Fucidic Acid होता है वो भी similar तरीके का ही काम करता है तो अगर हात में available नहीं है तो Fucidin आप यूज़ करके देखो आपको अच्छा result मिलेगा सारे के सारी यह जो क्रीम है यह अच्छा topical antibiotic क्रीम है ठीक तरीके से काम करता है efficiency भी बहुत अच्छा है आशा करते ही वीडियो आपके लिए helpful रहा अगर आप वीडियो से कुछ भी इंफर्मेशन गैदर कर पाया तो वीडियो को लाइक कर देना शेर करना अपने दोस्तों के साथ फैमिली मेंबर्स के साथ कली के साथ और सब्सक्राइब करने इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे है थैंक्यू बाई